हेलो साथियों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके और अपने YouTube channel fit ITI पे। आज का जो टॉपिक है वो कुछ हटके है, कुछ अलग है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की डिमांड्स आ रही थी। जो हमारे यहाँ वेल्डर ट्रेड के बच्चे पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं, उनका डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में रिटर्न क्वालिफाई हो रहा है, सीबीटी एग्जाम वो क्रैक कर जा रहे हैं। उसके बाद आती है बारी स्किल टेस्ट की। तो वो पूछ रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं सर कि स्किल टेस्ट क्या होता है, कैसे होता है, इसकी तैयारी कैसे करें। तो प्रॉपर एक गाइडेंस टाइप का ये वीडियो है। अगर आपको इसकी ज़रूरत और भी लगी, मुझे पता है कि प्रिपरेशन करने वाले बच्चे बहुत सारे हैं, स्किल टेस्ट में जाने वाले बच्चे बहुत कम होते हैं, दस से बारह बच्चे, पंद्रह बच्चे, तीस बच्चे मैक्सिमम होते हैं, है ना। तो उनके लिए ये वीडियो की स्ट्रेंथ तो बहुत ज़्यादा नहीं जाने वाली है, लेकिन जो लोग अभी तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि इसरो हो गया, डीआरडीओ हो गया, बार्क हो गया, अलग अलग एग्जामिनेशन होते हैं, जैसे सेल हो गया, ओएनजीसी हो गया, शिपयार्ड लिमिटेड हो गया, इन सब जगह पे स्किल टेस्ट लिया जाता है रिटन एग्जाम होने के बाद या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने के बाद। तो इसके बारे में अभी से आप थोड़ा सा अवेयर रहेंगे तो आगे चीज़ें अच्छी होंगी और आपको जॉब लेने में कह सकते हैं कि एग्ज़ाम ज्वाइनिंग लेटर आने में आपके जो है थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फॉरवर्ड करें। मैं इसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं और कैसे आपको स्किल टेस्ट के लिए तैयारी करना है, कैसे प्रिपेयर करना है, क्या-क्या चीज़ें उस स्किल टेस्ट के दौरान आपसे पूछी जाती हैं, आपसे करवाई जाती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे अलग-अलग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है भाई, तो ये क्या है, वेल्डर स्किल टेस्ट यहाँ पे हमने लिखा है, ये हमारा नाम है। बाकी आपको हमसे पढ़ना है वेल्डर ट्रेड थ्योरी, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसको जो है आप लोग डाउनलोड कर लेना। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है स्किल टेस्ट ऑब्जेक्टिव। जो आपका स्किल टेस्ट होता है सर, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी कि उसका उद्देश्य क्या है। उद्देश्य इस स्किल टेस्ट का, जो आपसे स्किल टेस्ट करवाया जाता है अलग-अलग परीक्षाओं में, उसका क्या उद्देश्य है, उसका क्या ऑब्जेक्टिव है। तो जब तक आप उद्देश्य को नहीं समझेंगे कि जो जैसे इसरो हो गया, इसरो आपसे स्किल टेस्ट ले ही क्यों रहा है, क्या जरूरत पड़ी इसरो को कि आपका वो स्किल टेस्ट ले, सिर्फ एक एग्जामिनेशन आपने क्वालिफाई किया उसके बाद आपको डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर दे दे। तो इसको समझना जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो आपका स्किल टेस्ट होता है उसको कंडक्ट कराने का मेन ऑब्जेक्टिव होता है चेक योर प्रैक्टिकल नॉलेज, है ना, चेक योर प्रैक्टिकल नॉलेज। कहने का मतलब क्या है कि आपको प्रैक्टिकल जानकारी कितनी है, प्रैक्टिकल जानकारी कितनी है, ये चेक करने के लिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो आईटीआई हो चाहे वो डिप्लोमा हो, उनसे क्या करवाता है, स्किल टेस्ट जो है वो लेता है। उसको ये आशा रहती है कि जिस कैंडिडेट को, यानी कि जिस वेल्डर को हम अपने संस्थान में, इसरो में, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में, सेल में, डीआरडीओ में, जहां भी हम बुला रहे हैं तो वेल्डिंग करने के बुला, लिए बुला रहे हैं। फिटर है तो उससे हम लोग फिटिंग जॉब बनाने के लिए बुला रहे हैं। टर्नर है तो हमको उसको लेथ पे ऑपरेशन कराना है।
तो क्या वो सेटिस्फैक्ट्री पूरी तरह से हमारे कार्य को कर पाएगा या सिर्फ उसके पास एक प्रमाण पत्र है वेल्डर ट्रेड का, आईटीआई का, किसी भी ट्रेड से सिर्फ प्रमाण पत्र लेकर के वो जॉब करने आ रहा है, उसको हमको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, ऐसा तो नहीं है। सिर्फ यही चेक करने के लिए कि आपने आईटीआई के दौरान क्या सीखा, क्या जाना, ये जानने के लिए आपसे क्या कराया जाता है, स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है और आपके स्किल है ना, यानी कि आपके कौशल का परीक्षण किया जाता है। किसका परीक्षण किया जाता है? कौशल का परीक्षण किया जाता है। ठीक है, देखिए वेल्डर ट्रेड वालों के लिए, फिटर ट्रेड वालों को बताने के लिए बहुत सारे चैनल हैं, मैंने सर्च किया, इस पर रिसर्च की, मैंने उस बच्चे से बोला भी कि अभी इसरो में हुआ है, सात आठ बच्चों का हुआ है इसरो आईपीआरसी में, अभी एलपीएससी का भी होने वाला एग्जाम, बार्क का भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का है, वहाँ भी हमारे सारे बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट होंगे। तो वो बोल रहे थे कि सर स्किल टेस्ट के बारे में बताया, मैंने बोला कि आप यूट्यूब पे सर्च करें, कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाएगी, लेकिन कोई नहीं है वेल्डर ट्रेड को बताने के लिए, कोई ऐसा यूट्यूब चैनल हमको नहीं मिला जो प्रॉपर तरीके से जानकारी दे पाए। तो ये क्या कर रहा है, आपके कौशल का परीक्षण करता है, टेस्ट करता है कि आपके अंदर क्या स्किल, क्या अनुभव और क्या कौशल है। ठीक है भाई, ये क्या हो गया, ये तो आपका ऑब्जेक्टिव हो गया। अब टाइप ऑफ स्किल टेस्ट है ना, स्किल टेस्ट के क्या प्रकार, कुछ जगह पे आप इसको ट्रेड टेस्ट के नाम से भी जानते हैं, है ना, ट्रेड टेस्ट, कुछ जगह इसको ट्रेड टेस्ट बोलते हैं, कुछ जगह इसको प्रैक्टिकल टेस्ट बोलते हैं, प्रैक्टिकल टेस्ट, कुछ जगह इसको प्रैक्टिकल टेस्ट बोलते हैं, कुछ जगह ट्रेड टेस्ट बोलते हैं, कुछ जगह पे स्किल टेस्ट बोलें बोलते हैं। तो कुछ भी बोला जाए कंफ्यूज नहीं होना है, कुल मिला के चीजें आपसे एक ही चीजें कराई जाने वाली हैं। कितने तरीके के होते हैं आपके स्किल टेस्ट या आपके ट्रेड टेस्ट या आपके प्रैक्टिकल टेस्ट। तो देखिए यहाँ पे हमने कुछ टाइप लिखा है। पहला नंबर क्या है, इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन, यानी कि जो भी उपकरण हैं, जो भी औजार हैं, उनके पहचानने की आपकी शक्ति क्या है, पहचानने की क्षमता क्या है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपके सामने एक वेल्डिंग मशीन रख दी जाए और आपको पता ही नहीं है कि सर ये कौन कौन से प्रकार की वेल्डिंग मशीन है, है ना। तो ऐसा तो नहीं है, ये चेक करने के लिए जो है आपसे स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है। ठीक है भाई, तो कहने का मतलब क्या हो गया कि औजारों को पहचानना, है ना, पहचानना। अभी हम आगे बात करेंगे कि कौन कौन से सेंटर पे किस किस एग्जाम में किस टाइप का स्किल टेस्ट आपको होता है, और इन सभी टाइप के स्किल टेस्ट के लिए आपको अगर पढ़ना है तो आपको कहां से पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, एक मिनट, थोड़ा सा लाइट का रिफ्लेक्शन आ रहा है, चलिए क्लियर है दोस्त। चलिए दूसरा नंबर क्या है, इंजीनियरिंग ड्राइंग। अब इसका भी यूज आपको जो है वो कहाँ पे देखने को मिल सकता है, स्किल टेस्ट प्रैक्टिकल टेस्ट में आपको इसका भी नॉलेज देखने को मिल सकता है। अगर इसके बारे में आपको जानकारी नहीं है तो प्रॉब्लम आपको हो सकती है। ठीक है, तो इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया, फिर क्या है ट्रेड प्रैक्टिकल, फिर क्या है न्यूमेरिकल एबिलिटी। इन चारों में से कोई एक चीज आपसे परफॉर्म कराई जा सकती है, कोई एक चीज को छोड़ करके कोई दो चीजों को भी आपको परफॉर्म कराया जा सकता है। इसके अलावा इन सभी जो भी टाइप आप देख रहे हैं, इन सभी को साथ में आपसे जो है वो क्या कराया जा सकता है, परफॉर्म कराया जा सकता है। ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन में जैसे आपके सामने जहां पे कभी टफ होता है, इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन में भी क्या होता है, इजी भी होता है और टफ भी होता है। जब कभी वो इजी होता है तो आपको क्या कराया जाता है कि आपके सामने कुछ हैमर्स रख दिए जाते हैं, फाइल्स रख दी जाती हैं, है ना, रेतियां, साथ में हेक्सा ब्लेड्स रख दी जाती हैं और आपसे पूछा जाता है कि ये क्या है, किस मटेरियल का बना है, है ना। जैसे कि आपके सामने ट्राई स्क्वायर रख दिया, आपसे पूछा जाएगा कि ये क्या है, स्क्राइबर रख दिया, इसका क्या काम है और ये किस चीज़ का बना होता है। टेबल पे रखी हुई सारी चीज़ें होंगी, वहां से आपसे पूछा जाएगा। टाइप नंबर वन हो गया और ये क्या होता है, बहुत ही ईजी होता है। ठीक है दोस्त, ठीक है। अगर इसी को इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन को ही अगर थोड़ा सा हार्ड बनाना होगा तो ये लोग क्या करेंगे कि आपके सामने वेल्डर से हैं अगर आप, तो वेल्डिंग की रॉड रखी होगी अलग अलग, तो पूछ लेंगे कि कितने नंबर की रॉड है ये, है ना, इसका डाया कितना है, इस टाइप की, ये कौन सा इलेक्ट्रोड है और इसको कैसे कैसे आप यूज कर सकते हैं, इस टाइप से छोटे छोटे चीजें जो है आपसे टूल पूछी जा सकती हैं। ठीक है, उसके बाद ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि अगर आप वेल्डिंग कर रहे होते हैं आर्क वेल्डिंग में, तो जो डिस्प्ले लगा होता है उस डिस्प्ले में सत्तर, अस्सी, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ दिखा रहा होता है, तो क्या है, वोल्टेज है, करंट है, क्या है, इस टाइप से चीज़ें पूछी जा सकती हैं। और साथ में कुछ वाइवा टाइप के सवाल भी जो है आपसे पूछे जा सकते हैं, जो कि सबसे ईजी होता है। ठीक है, क्या, इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन। ठीक है दोस्त, अगला नंबर क्या है, इंजीनियरिंग ड्राइंग है। अब इंजीनियरिंग ड्राइंग का सीधा सा मतलब ये नहीं कि आपसे इंजीनियरिंग ड्राइंग का पूछ लेंगे कि कौन सा प्रकार का जो है पेंसिल है, ये कौन से प्रकार का ये क्या रखा हुआ है। इंजीनियरिंग ड्राइंग से नॉर्मल जैसे आपको एक पेपर दिया जाएगा, ठीक है, उसमें ड्राइंग बनी होगी, आपको किसी मेटल को वेल्ड करना होगा, जोड़ना होगा, कटिंग करना होगा, तो आपको जिस पेपर में देंगे तो पहली बात तो आपसे वही पूछ सकते हैं कि ये किस साइज का पेपर है और पेपर कौन कौन से साइज में होता है, इनकी डायमेंशन बताइए। ये बेसिक सा इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। उसके साथ में उस इंजीनियरिंग ड्राइंग की जानकारी से ही आप क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, आप जान पाएंगे कि हमको क्या करना है। यानी कि ड्राइंग, एक पेपर पे ड्राइंग बनी रहेगी, उस ड्राइंग के अनुसार आपको जॉब बना करके देना है, उनको दिखाना है, तो यहाँ पे इंजीनियरिंग ड्राइंग की जरूरत पड़ेगी। तो स्किल टेस्ट के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो फर्स्ट नंबर पे ये अच्छे से क्लियर करो, आप कवर करो, सेकंड नंबर पे ये कवर करो। ये स्टेप है, पहला स्टेप स्किल टेस्ट को प्रिपेयर करने का यही स्टेप है। फिर दूसरा स्टेप हो गया ये।
तीसरा स्टेप क्या हो गया, अब आपको ट्रेड प्रैक्टिकल कराया जाएगा, ठीक है। अब देखिए अलग अलग सेंटर पे, जैसे आप इसरो में जाएंगे तो इसरो में आपसे ट्रेड प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग ड्राइंग, ये दो चीज़ों की जो है रिक्वायरमेंट पड़ती है। वहीं पे डीआरडीओ में भी इन दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ती है। इसके अलावा जैसे सेल हो गया, भेल हो गया और भी अदर जो पीएसयूज हैं वहां पे क्या करते हैं आपसे कई जगह पे इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन साथ में न्यूमेरिकल एबिलिटी भी, तो कंबाइंड है, लेकिन आपको सारी चीज़ों का ज्ञान होना ज़रूरी है, ठीक है। तो ट्रेड प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल में क्या है कि आपको दो माइल्ड स्टील की प्लेट दे दी, दे दी जाएंगी या किसी मटेरियल की, जनरली माइल्ड स्टील की दी जाएंगी। वहां पे आपको एक पेपर दिया जाएगा, वहां पे इंजीनियरिंग ड्राइंग का काम आ जाएगा, वहां पे ड्राइंग बनी होगी, उस ड्राइंग के अनुसार आपको जोड़ना होगा, वेल्ड करना होगा प्लेट को, चाहे वो फ्लैट पोजीशन में बोले, चाहे वर्टिकल में बोले, चाहे जिस पोजीशन में बोला जाए, ठीक है। तो आर्क वेल्डिंग से आपको बट वेल्ड लगाना पड़ सकता है, कॉर्नर ज्वाइंट लगाना पड़ सकता है और साथ में लैप ज्वाइंट भी बनाना पड़ सकता है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे क्या है, आपको वेल्डिंग करनी पड़ेगी, प्रैक्टिकल खुद से करना पड़ेगा, प्लेट लेकर के जाना है आपको। और एक बात का ध्यान देना है कि जैसे जैसे आप प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे होते हैं तो उसके आपके कैंडिडेट्स के आसपास कुछ जो है वो टेक्नीशियन, कुछ इंस्ट्रक्टर आसपास घूम रहे होते हैं जो कि आपके टूल के पकड़ने की स्टाइल को, जैसे आपने हैमर को पकड़ा है, आपने इलेक्ट्रोड होल्डर पकड़ा है ना, अर्थ क्लैंप लगाया, वो कैसे आप यूज कर रहे हैं एक एक चीज़ों को, उन चीज़ों पर भी बारीकी से ध्यान दिया जाता है, ठीक है। कैसे कवर करना है, अगर आप इसके बारे में परेशान हो रहे हो तो जस्ट कमेंट छोड़ देना, मैं कुछ ना कुछ आपके लिए करूंगा, ठीक है। ये हो गया भाई ट्रेड प्रैक्टिकल कि आपको बना करके जॉब तैयार करके देना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, न्यूमेरिकल एबिलिटी। अब यहाँ पे आपसे चेक किया जाएगा कि आप गणना कर सकते हैं कि नहीं किसी चीज़ की। जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा, आप, मैं वेल्डर ट्रेड के हिसाब से ही ये वीडियो बना रहा हूं, तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि वेल्डिंग हम लोग कर रहे हैं, इतने एम्पियर पे कर रहे हैं, इतना मोटी प्लेट का कर रहे हैं, तो टोटल कॉस्ट बताइए, टोटल इलेक्ट्रिक का बिल कितना गिरेगा ये बताइए। इस टाइप से कुछ कुछ जो है वो कैलकुलेशन आपसे पूछा जा सकता है। उसी प्रकार से गैस वेल्डिंग में कितनी गैस आपकी खपत होने वाली है, इतना गैस एक रेशियो में आ रहा है, इतना गैस जो है एक रेशियो में आ रहा है, तो कौन सी फ्लेम बनेगी, इस टाइप के अलग अलग न्यूमेरिकल एबिलिटी भी आपसे पूछी जा सकती है। तो न्यूमेरिकल एबिलिटी सबसे लास्ट का ऑप्शन है, ये इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये तीन चीज़ें आपको करके जाना ही जाना है अगर आपको जॉब सच में चाहिए तो, है ना। रिटर्न आपने क्वालिफाई कर लिया, वो इजी टास्क है, है ना, आपने पढ़ लिया कर लिया, लेकिन जब तक आप जॉब को परफॉर्म नहीं करोगे, प्रैक्टिकल चीज़ों को सीखोगे नहीं, तो आप क्रैक नहीं कर पाओगे। और 60% क्या होता है, कंपलसरी होता है पास करने के लिए, 60% आपको लाना ही पड़ेगा। और इसरो के कई जगह सेंटर में और भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के कई सेंटर में क्या होता है, कई बार पीछे ये रहा है कि 59 मार्क्स पा करके बच्चा फेल हो जाता है और सारी की सारी मेहनत उसकी बर्बाद हो जाती है, ठीक है। तो इसको लाइटली बिल्कुल नहीं लेना है आप लोगों को।
आगे बढ़ते हैं, बेसिक लेवल और एडवांस लेवल। अब देखिए बेसिक लेवल में क्या है कि स्किल टेस्ट दो तरीके से परफॉर्म कराए जा सकते हैं। जैसे कि मोस्टली इसरो के जो सेंटर्स होते हैं वहां पे आपसे एडवांस लेवल के जो है वो क्या कराए जाते हैं, स्किल टेस्ट कराए जाते हैं। अब बेसिक लेवल में आपका टूल आइडेंटिफिकेशन वाला पोर्शन आ जाएगा, है ना। आपने क्या देखा, इंस्ट्रूमेंट आइडेंटिफिकेशन या टूल आइडेंटिफिकेशन, आपसे पहचान कराई जा सकती है कि किस प्रकार का हैमर है, कौन सी फाइल है ये, है ना, कौन सा इलेक्ट्रोड है, कौन सी वेल्डिंग मशीन है, कैसे आप इसको यूज करेंगे, वाइवा टाइप का। उसके साथ में आपसे कुछ सिंपल सी बीड जो है वो मारने के लिए कह दिया जाएगा। कोई फ्लैट पेट प्लेट रहेगी, वहां पे बोल दिया जाएगा कि एक बीड आप सिंपल सा मार के हमको आर्क वेल्डिंग का दिखाइए, और साथ में आप एक टूल आइडेंटिफिकेशन करिए कि ये कौन सा टूल है, ठीक है। ये बेसिक हो गया। एडवांस लेवल में क्या होगा, एडवांस लेवल में आपको ड्राइंग दी जाएगी, एक पेपर में आपको टाइम दिया जाएगा कि 10 मिनट आप पढ़ लीजिए, ठीक है। पढ़ने के बाद उस कागज को जमा कर लिया जाएगा। आपको जो जो टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी वो टूल्स आप एक कागज़ में लिखो, जा करके वहाँ से टूल्स लो, और लेने के बाद आपके पास जो प्लेट है उसको लेकर के आओ, आप उसको ज्वाइंट करो, फिर एक कागज़ में उसका प्रॉपर स्टेप भी लिखो। कहीं कहीं यह भी होता है अगर टाइम है तो आपसे स्टेप भी लिखाया जाता है, बाद में आप उसको सबमिट करो, ठीक है। वो हो जाता है आपका एडवांस लेवल। तो चाहे बेसिक हो चाहे एडवांस हो, बहुत डरने की जरूरत नहीं। अगर आपने काम किया है, अपने आईटीआई में सीखा है, तो जो आपने आईटीआई में प्रैक्टिकल किया है वही चीजें आपको यहाँ पे करनी होती हैं, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। अब सवाल आपके मन में ये आएगा कि सर हम हैं वेल्डर ट्रेड से, वेल्डर ट्रेड से और हमको जो है तैयारी करनी है किसकी, स्किल टेस्ट की, स्किल टेस्ट की, तो हम क्या करें, है ना। मोस्टली बहुत सारे बच्चे इसी के लिए ये वीडियो लास्ट तक देख रहे होंगे कि अब हम क्या करें, कहाँ से सीखें। इसके लिए दो रास्ते हैं। पहला रास्ता ये है कि एक तो भाई आप कहाँ चले जाओ, आप अपने आईटीआई में चले जाओ। कहाँ चले जाओ आप, अपने आईटीआई में। आप अपने आईटीआई में जाओ, अपने इंस्ट्रक्टर से मिलो, उनके पास जो वेल्डिंग मशीनें हैं वहां से प्रॉपर कम से कम 20 से 25 दिन का टाइम आप बढ़िया से वहां पे बीड मारना सीखिए, वहां पे जॉइंट्स क्रिएट करना सीखिए, अलग अलग टूल्स को पहचानिए अपने इंस्ट्रक्टर की मदद लेकर के। पहला रास्ता, और जो कि सबसे इजी रास्ता है, जो कि आपके आसपास हो सकता है, है ना। अगर आपने किसी प्राइवेट संस्थान से किया होगा तो हालांकि प्राइवेट संस्थान की स्थिति आजकल बहुत अच्छी नहीं है, तो ज़रूरी नहीं कि बहुत बढ़िया हो कंडीशन, लेकिन ये रास्ता आपके लिए बहुत ही आसान हो सकता है। अब दूसरा रास्ता क्या है? दूसरा रास्ता ये है कि आप किसी training center में जाओ, है ना, training center में जाओ। आप किसी training center में जाओ। अब ऐसे training center नहीं जो फर्जी में बुला लेते हैं, आपसे दस हज़ार बारह हज़ार रुपये चार्ज करें, आपको welding करना सिखाएं और सिर्फ welding करना वो सिखा दें, है ना। ऐसा प्रॉपर टेक्निकल जानकारी आपको ना दें, क्योंकि आप स्किल टेस्ट देने जाओगे तो वहाँ से आपको जो है एक एक एंगल का ध्यान दिया जाएगा कि किस एंगल पे आप रॉड को पकड़ रहे हैं, कैसे इंजीनियरिंग ड्राइंग ड्राइंग को आप कैसे पढ़ पा रहे हैं, है ना, उसको कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैसे आपकी फिनिशिंग, ये सारी चीज़ें एक एक टेक्निकल चीज़ों पे ध्यान दिया जाएगा। तो जो ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं वहाँ पे मेनली आपको welding करना सिखाया जाता है, किसी चीज़ को जोड़ना। अगर आप कोई काम शुरू कर रहे हैं welding के लिए तो वहाँ पे आपको एग्जाम क्वालिफाई करने लायक नहीं सिखाया जाता है। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो आप टेक्निकल नॉलेज अपने से दिमाग लगा करके सोच करके अपने आसपास किसी training center में जा सकते हैं, ठीक है। अब मेरी राय क्या है? मेरी राय यह है कि मैं आपके लिए एक तीसरा सॉल्यूशन निकाल रहा हूं, इन दोनों का मिला जुला सॉल्यूशन निकाल रहा हूं। मैं बता रहा हूं जस्ट, अगर आप लोग चाहोगे तो वो कर सकते हो, ठीक है। वो सॉल्यूशन क्या है कि आ, मैं जो है एक ऑनलाइन बैच लाऊं, ऑनलाइन बैच लाऊं, उसमें मैं क्या करूं, ठीक है, बहुत परेशान नहीं होना है, ऑनलाइन संभव नहीं है, है ना। तो ये ऑनलाइन नहीं है, प्योर ऑनलाइन नहीं रहेगा, इसको बात को समझिएगा आप लोग। मैं एक ऑनलाइन बैच लाऊं, वहां से मैं जुड़ूं आप सबसे लाइव। अब देखिए मुश्किल से 10 बच्चा रहेगा, 20 बच्चा रहेगा, 50 बच्चा रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं रहने वाला है ना किसी भी रिटन टेस्ट के स्किल टेस्ट के बाद, है ना, जब स्किल टेस्ट होता है तो इतने बच्चों से मुझे लगातार लाइव जुड़े रहना बहुत ही आसान हो पाएगा, 2 घंटे 2.5 घंटे, ठीक है। तो आप सब क्या करो, उस ऑनलाइन बैच में आप जुड़ो, ठीक है। जुड़ने के बाद मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप किसी अपने आसपास की वेल्डिंग शॉप में जाओ। वेल्डिंग शॉप में जब वेल्डिंग शॉप उसकी फ्री हो, आपके जान पहचान की है, आपके रिलेशन की है, आपके किसी दोस्त की है, आपके किसी भाई की वेल्डिंग शॉप है, वहां पे आप चले जाओ। आपको वेल्डिंग मशीन उससे लेना है, उसको आप कुछ फीस भी दे सकते हैं, 700 रुपये, 800 रुपये। आप उसको बोलो कि सर हम आपको 100 रुपये पर डे देंगे, हमको 2 घंटे के लिए आपकी मशीन चाहिए, ठीक है। अब उस 2 घंटे के दौरान प्रॉपर, है ना, मैं जो है लाइव जुड़ूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि ये आपकी ड्राइंग है आपके सामने, मैं आपको ड्राइंग दिखाऊंगा, उस ड्राइंग के अनुसार आपको आर्क बनानी है। आर्क बना करके आप आर्क हमको दिखाएंगे कि कैसी बीड बनी है वो, है ना। फिर मैं उसको प्रॉपर चेक करूंगा, अगर नहीं हुआ तो मैं उसको रिजेक्ट करूंगा। जब तक मैं उसको पास ना कर दूं तब तक आप ये मान के चलो कि आपका स्किल टेस्ट तैयार नहीं है। वही सेम कंडीशन आपकी गैस welding में भी होने वाली है, ठीक है।
तो देखिए ये क्या होगा, ऑनलाइन होगा, लेकिन आप क्या कर रहे होंगे, खुद से वेल्डिंग परफॉर्म कर रहे होंगे और कैसे कैसे कौन कौन सी प्रोसेस की जाती है, कैसे डिस्टॉर्शन नहीं आएगा, ये सारी चीज़ें हम जो है प्रॉपर गाइडेंस के तरीके से, लाइव के तरीके से हम लोग क्या करेंगे, जुड़े रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा फिर क्या कर सकते हैं हम लोग, जैसे मान के चलिए कि आपने ये काम तो जो है वो ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन दोनों मिला के कर लिया। अब रही बात इक्विपमेंट्स आइडेंटिफिकेशन की, तो इक्विपमेंट्स आइडेंटिफिकेशन के लिए मैं सारे इक्विपमेंट्स लाऊंगा, आपको दिखाऊंगा एक एक चीज़ का प्रॉपर वर्क क्या है, उसको आप समझते रहो, जानते रहोगे तो वहां पे आपको आसानी हो जाएगी। तो जो इक्विपमेंट आइडेंटिफिकेशन है, है ना, जो टूल वाला पोर्शन है, वो पोर्शन तो मैं आपका क्या करवा दूंगा, प्योर ऑनलाइन हो जाएगा, है ना, प्योर ऑनलाइन हो जाएगा आपका। साथ में इंजीनियरिंग ड्राइंग, ड्राइंग को पढ़ना और समझना ये भी जरूरी है, वो काम भी क्या हो जाएगा, प्रॉपर ऑनलाइन हो जाएगा। ड्राइंग भी क्या हो जाएगा, प्रॉपर ऑनलाइन हो जाएगा, ठीक है। अब फिर थर्ड स्टेप क्या रहेगा, आपको वेल्डिंग जा करके परफॉर्म करना है, तो वो हम लोग एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, है ना। जैसे ड्राइंग आपने पढ़ना सीख लिया, टूल आपने समझ लिया, फिर मैं आपको बताऊंगा आप वेल्डिंग कर रहे होंगे, आप अपने सामने फोन रखिए किसी अपने दोस्त भाई को, हम आपको प्रॉपर निगरानी करेंगे, देखेंगे कि आप कैसे टूल्स को पकड़ रहे हैं, कैसे यूज कर रहे हैं, और आपने जो बीड बनाई है, जो आपने ज्वाइंट क्रिएट किया है, जो आपने फ्लैट पोजीशन में क्या एंगल रखना है, वर्टिकल में क्या रखना है, हॉरिजॉन्टल में क्या रखना है, वो देख करके प्रॉपर तरीके से हम लोग चेक कर रहे होंगे, है ना। तो ये तरीका है, है ना, ये मैंने बताया है। अभी मैं ऐसा नहीं कि मैं स्टार्ट कर रहा हूं कि भैया आ जाओ, जुड़ो और पढ़ो, है ना। आपको अगर पढ़ना हो तो आप ऐसे तैयार कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा ये जो मैंने पहला ऑप्शन बताया, ये ऑप्शन सबसे बेस्ट है। इस ऑप्शन पे आप लोग मत जाना किसी भी ऑफलाइन training center में, है ना। बहुत बाढ़ आएगी, कोई वैकेंसी का स्किल टेस्ट का डेट आएगा तो बहुत सारे लोग प्रचार करने में जुट जाएंगे कि आइए हमारे यहाँ सीख के जाइए, मुझे सारी हकीकत पता है, है ना। मेरे पास भी कॉल आ रहे थे अभी डीआरडीओ के टाइम पे कि आपके पास वेल्डर ट्रेड की इतनी स्ट्रेंथ है ना, इतने सारे बच्चे हैं, सारे के सारे वेल्डर ट्रेड के हैं, तो आप एक बार रिकमेंड कर दो। लेकिन मैंने नहीं किया, है ना, क्योंकि मुझे पता है वहां पे जाने के बाद क्या होगा। वहां पे जाने के बाद वही होगा, उससे भी बुरा हाल होगा जो आप वहां पे आईटीआई में अपने करके आओगे। तो इससे अच्छा है कि अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप पैसे बेकार ना करें, अपने आसपास नज़दीकी आईटीआई में जाएं, वहां पे जाकर के आप प्रॉपर तरीके से सीखें स्किल टेस्ट को, ठीक है। उसके अलावा टूल आइडेंटिफिकेशन कुछ टेक्निकल टर्म्स के लिए आप जो है बोलेंगे तो जो भी मैं हमारा बैच चल रहा होगा इस टाइप का आगे फ्यूचर में क्रिएट होगा तो वहां पे आपको एनरोल मैं कर दूंगा, ठीक है। बाकी इसकी फीस, तो इसकी फीस ऐसा नहीं सोचना है कि सर इसकी फीस बहुत ज़्यादा हो जाएगी, है ना। जो हमारे कोर्सेज आपने जो हमारी थ्योरी पढ़ी होगी जिस फीस में, है ना, हो सकता है इससे थोड़ा बहुत ज़्यादा उससे फीस हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे अब देखिए पढ़ाने का होता है तो दो दो हज़ार में भी वेल्डर के कोर्स बिक रहे हैं, लोग सेल कर रहे हैं। मैं आया तो मैंने प्राइस घटाई, अभी सब लोगों की प्राइस घट चुकी है, चार सौ पाँच सौ में सब लोग पढ़ा रहे हैं, मैं भी आपको थ्री नाइन नाइन में पढ़ा रहा हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ भी दस दस हज़ार लोग चार्ज करते हैं।
है ना। उनको ये लगता है कि अब बच्चे को क्या है, जॉब चाहिए तो वो फीस पेमेंट करेगा ही करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसी हमारी ऑनलाइन क्लासेस की फीस है वैसी ही हमारी फीस किसकी रहेंगी, आपके स्किल टेस्ट की रहेंगी। लेकिन कुछ टूल्स, कुछ इक्विपमेंट्स हमको भी परचेज करने पड़ेंगे जो कि मैं अपने जेब से नहीं लगाने वाला हूं। ये मैं निस्वार्थ बोल रहा हूं, है ना, कोई इसमें दिखावा नहीं है कि मैं जो है बहुत बड़ा समाज सेवा करने आया हूं और सारी मशीनें लगा करके, ये सब एक दिखावा हो जाएगा। तो ये रियलिटी यही है कि मैं आपके पैसों से ही, जो आप पे करेंगे उसी पैसे से सारी मशीनें, सारे इक्विपमेंट्स लेकर के आऊँगा और आपको प्रैक्टिकल चीज़ें करके दिखाऊंगा और सिखाऊंगा। तो उतनी ही जेन्युइन फीस लगेगी। बाकी इसके किसी भी फ्यूचर इंफॉर्मेशन के लिए आप ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पे कांटेक्ट कर लेना एक बार, है ना, जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको मिल जाएगी। Seven eight double zero three six six zero two one, इस पे आप लोग क्या करना, इस पे आप लोग व्हाट्सएप कर लेना, इस पे आप लोग व्हाट्सएप कर लेना तो इन्फॉर्मेशन आपको क्लियरली पता चल जाएगी। बाकी आपका कोई भी एग्जाम है पास में, उसके लिए आप बढ़िया से पढ़िए, स्किल टेस्ट की बारी आएगी तब जो है हम लोग अच्छे से इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी आ, जिनका भी स्किल टेस्ट लगा हुआ है वो लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो जल्दी से जल्दी तो कुछ हो नहीं सकता है, बट फिर भी हम कुछ हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक आप शेयर करें। स्ट्रेंथ अच्छी रहनी चाहिए, लगना चाहिए कि इसकी ज़रूरत है, है ना, वेल्डर ट्रेड वाले बच्चों को भी स्किल टेस्ट की ज़रूरत है, तो इसके आगे हम लोग कुछ आगे काम कर पाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जो भी सब्सक्राइब वगैरह होता है वो सब कर दीजिएगा। धन्यवाद।